नमस्कार, आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी। आज बुलेटिन की शुरुआत कर रहे हैं इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जो आ रही है घाटी से, जहां सेना का encounter ऑपरेशन जारी था जम्मू कश्मीर में मछुल सेक्टर में, जहां एक आतंकी को ढेर कर दिया गया है। LoC पर एक बार फिर से घुसपैठ की कोशिश हुई, पाकिस्तानी रेंजर्स की मदद से घुसपैठ की इस कोशिश को अंजाम दिया गया और इसके बाद सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच में मुठभेड़ हुई, जिसमें एक जवान शहीद हो गए हैं, जबकि मेजर समेत चार जवानों के घायल होने की खबर है। ये मुठभेड़ कुपवाड़ा सेक्टर के पास जंगली एरिया में हुआ। घायल सभी जवानों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मुठभेड़ में एक पाकिस्तानी आतंकी को ढेर कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि सुरक्षा बल के जवान कुपवाड़ा के कमकारी इलाके में सर्च ऑपरेशन चला रहे थे और तभी आतंकियों ने फायरिंग शुरू कर दी। यह अटैक पाकिस्तानी सेना की BAT यानी कि बॉर्डर एक्शन टीम का बताया जा रहा है। आपको जानकारी दे दें कि पाकिस्तानी सेना की BAT टीम के दस्तों में पाकिस्तानी सेना के कमांडो के अलावा अल बदर, तहरीकुल मुजाहिदीन, लश्कर और जैश के आतंकी शामिल होते हैं। LoC पर नाका, नाकाम कर दी गई है ये साजिश, एक आतंकी को ढेर कर दिया गया है। इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं मनीष प्रसाद इसी खबर पर। मनीष, आतंकियों से लोहा लिया गया है, दो दो हाथ हुआ है, क्या खबरें आ रही है, डिटेल में बताएं।
मीनाक्षी, ये करीबन सुबह की बात है, अर्ली मॉर्निंग पाकिस्तानी जो 32 पीओके ब्रिगेड है, ये केल का इलाका पड़ता है जो कि मच्छल सेक्टर के ठीक सामने है। पाकिस्तानी आतंकी जो करीबन 4 से 5 की संख्या में है, जिसमें बॉर्डर एक्शन टीम के एसएसजी कमांडो शामिल थे, 3 प्लस 2 की फॉर्मेशन में, यानी कुल मिला के 5 के लगभग ये स्पॉट किए गए और ये अंदर की तरफ आकर इन्होंने जो भारतीय सेना की पोस्ट थी उस पर फायरिंग शुरू कर दी। इससे पहले कि भारतीय सेना उनको जवाब देती, चारों तरफ से इनकी घेराबंदी की गई। पाकिस्तानी आतंकी जो कि लशदत एक लॉन्च पैड है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर में केल सेक्टर के अंदर, और ये जो पाकिस्तानी एसएसजी कमांडोज थे ये शारदा बटालियन की तरफ से आए थे पाकिस्तानी आर्मी की। इन्होंने भारतीय सेना की अग्रिम चौकी पर पोस्ट के ऊपर फायरिंग की। उसके तुरंत बाद ही भारतीय सेना के जवानों ने मुस्तैदी के साथ इनके ऊपर काउंटर फायर शुरू कर दिया और जैसे ही काउंटर फायर हुआ उसमें एक आतंकी, या आप ये कह लीजिए पाकिस्तानी आर्मी का एसएसजी कमांडो का एक आतंकी ढेर कर दिया गया है और उसमें कई और लोगों को भी आतंकियों को गोली लगी है, लेकिन वो इस समय ऑपरेशन वहां पर जारी है, उनको निकलने नहीं दिया जा रहा है कि वो वापस अपने।
आपने बिल्कुल ठीक कहा मनीष कि अब पाकिस्तानी सेना और आतंकियों में फर्क करना मुश्किल हो गया है। बार बार भारत में जिस तरीके की घुसपैठ की कोशिशों को अंजाम दिया जा रहा है। बहुत शुक्रिया आपका मनीष पूरी जानकारी के लिए।